तो गाइज़ अगर आप सभी लोग अपने फ़ोन में Whatsapp पे लॉगिन कर रहे हैं और यहाँ पे आपको एक Problem आ रही है आपके फ़ोन में, जो ओटीपी है गाइज़ वो यहाँ पे नहीं आ रहा है, बार बार आपको Problem आती है ओटीपी की, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस Problem का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको ओटीपी Problem को सॉल्व करनी है। तो बेसिकली होता क्या है, जब आप अपना नंबर एंटर करते हैं और यहाँ पे आप ओटीपी पे क्लिक करके आप अपना ओटीपी डालना चाहते हैं, तो आपके फ़ोन में गाइज़ ओटीपी तो आता ही नहीं है, आपके फ़ोन में रिसीव नहीं हो पाता है, तो आप अपना ओटीपी कैसे डालेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लॉगिन करने से पहले सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में Whatsapp का जो एप्लीकेशन है उसको अपडेट करना है और अपडेट करने के बाद आपको एक सेटिंग कर लेनी है। मैं आपको बताता हूँ सेटिंग आपको कैसे करनी है। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करनी है और यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे चले जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे Whatsapp करके लिखना है गाइज और यहाँ पे आपको Whatsapp का जो एप्लीकेशन है वो देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्लाइड करनी है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा रेस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा को इस तरीके से इनेबल कर लेनी है। इसको इनेबल करने के बाद आपको इसको ओके करना है और गाइज इसको ओके करने के बाद आपको जो है अपने फ़ोन का स्टोरेज जो है क्लियर करना है, मतलब कि स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है और इसका डाटा आपको क्लियर कर लेनी है। उसके बाद अब आपको लॉगिन करनी है गाइज। तो अगर आप लॉगिन करते हैं यहाँ पे Whatsapp पे तो आपको जो है कोई भी Problem नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप जो है नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे सही से, तो नंबर एंटर करने के बाद आपके फ़ोन में गाइज एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख पाएंगे, आप अपना नंबर एंटर करेंगे और यहाँ पे देखिए गाइज जो है जो ओटीपी है वो आपके फ़ोन में सेंड कर दिया जाएगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।